नमस्कार दोस्तों कैसे करें ॡोटों में आप सभीका अज हम फिर बात करने वाले हैंस्टेटबेन बड़ी के आप कर चुके हैं कि आपस्टेटबेंक बड़ी जो है दो उसके ओपर Capital कैसे बना सकते हैं अगर आपने वह वीडियो अब तक नहीं लेखंग, आई तो दोस्तों आज का मिशह है हमारा में की हम लोग Statebank बड़ी में पैसा कैसे एड़ कर सकते हैं या उस वॉलेट में अपना अकाउंट यूज करने के लिए हम पैसा कैसे एड़ कर सकते हैं या फिर हम चाहते हैं किसी को ट्रांसफर करना या फिर मुबायल में चार्ज करना या बिल पेमेंट करना तो दोस्तों हम कैसे ज़र पैसा एड़ कर सकते हैं तो यह वीडियों तक देखते रहे हैं और सीख लीजिये कैसे करें तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हमें ओपन करना है हमारा StateBankBuddy अकाउंट जैसे हम StateBankBuddy को खोलेंगे दोस्तों तो हमारे से पिन के बारे में पूछा जाएगा तो जो भी पिन आपने एंटर किया दोस्तों वो पिन एंटर कर देते हैं जैसे हम पिल्कुल अपको स्क्रीम डलीखा रहें दोस्तों लोग इन जैसे हम क्लिक करेंगे दोस्तों अपना पिन डाल करके तो लोगिन हमें जो है वो कर लिया जाएगा इसके बार दोस्तों हमारे सामने काफि सारी option अते हैं हुष के लिगाना कृफशन सेटाइय, एकसा है चाहते हैं इसके िटनी amount हमक्ताइक है. उसके बाद नीचे option आता है दोस्तों उसका हम लोग continue कर देते हैं उसके इंदर बताया जा रहा है कि हम लोग सिरफ English language इसका परियोग कर सकते हैं क्लिक करने के बाद एक processing होड़ी दोस्तों कुछ second के लिए उसके बाद दोस्तों आपको उस जगह लेकर के जाये रहेगा जहां पर आपको अपने ATM यानी debit card के जो number है दोस्तों वह एंटर करने हैं तो दोस्तों कुछ समय की कुछ second की processing के लिए जैसा हम बिल्गुल आपको वीडियो में दिखा रहे हैं पीछे दोस्तों आपके सामने options आ जाते हैं उसके बाद दोस्तों आपसे card number पुछा जा रहा है दोस्तों तो card number जो है दोस्तों उसके अंदर आपके ATM card के उपर solar digits की एक संख्या होती है दोस्तों वो entries के अंदर हम लोग कर लेंगे उसके बाद दोस्तों हमें enter करना है month और year तो दोस्तों वो है expiry date वो expiry date है दोस्तों आपके debit card के ऊपर आपको valid through के लिए भी या फिर valid till के लिए भी जो है आपको options दिये होंगे दोस्तों तो दोस्तों वहां से आप जो है उसको choose कर लेजिए जैसे मैं choose कर रहा हूं February और 2034 उसके बाद दोस्तों CVV code जैसे ही आप ATM card को घुमाएंगे आपको ATM card के पीछे आपको CVC code जो है वो दिखाया जाएगा जो तीन डिजिट्स का होगा तो दोस्तों आप उसको एंटर कर लीजिए उसके बाद दोस्तों आपको शामने जो है वो दोस्तों card holder का नेम यानि दोस्तों उसका नेम जिसके नाम से वो card है जिसके नाम से bank account जो ह हमारे सामते जो है दोस्तों एक अलग से option खुल करके आएगा दोस्तों कुछ seconds की processing होने के बाद जैसा हम दिल्कुर आपको screen में दिखा रहे हैं दोस्तों आपके mobile नंबर पे एक SMS send किया जाएगा SMS के अंदर दोस्तों आपको 6 digits की एक जो है वो संख्या दियोगी दोस्तों वो हमें enter यहां पर करनी है जहां पर एक box है enter OTP या फिर वन टाइन पासवर्ड जो है दोस्तों उसको बोला जाता है तो आप enter one time password bracket में लिगा है OTP वहाँ पे नीचे जो box है दोस्तों उसके अंदर क्लिक किया और हमने वो OTP एंटर कर दिया वो हमें mobile दोरा प्राप्त हो चुका है उसके बाद दोस्तों हमें क्लिक करना है make payment पे जैसा हम मिल्कुल आपको screen पे दिखा रहें दोस्तों make payment पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने एक processing होगी कुछ seconds के लिए उसके बाद दोस्तों आपके पास जो है वो message भी आ जाएगा कि आपका जो पैसा है दोस्तों वो deductive हो चुका है अगर दोस्तों आपका ATM card इसमें कहा जाए कि bank दवारा आपका ATM card decline कर दिया गया है दोस्तों your payments are declined by the bank दोस्तों आपने i button में एक video डाली है जहां से आप जान सकते हैं कि अगर आपका state bank का या फिर किसी bank का ATM card अगर declined है तो दोस्तों उसके बारे में आप कैसे जान सकते हैं और इस तरह से दोस्तों आप जो है अपने ATM card या फिर net banking का प्रियों करके आप जो है अपना पैसा एड़ कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप जानकरिया पाना चाहते हैं और आपको अगर यह जानकरिया अच्छी लगी तो नेचे दिएगे